नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अबेपरताब और आप देख रहे हैं AP Drawing तो गाईज आज हम आपको 10 पॉइंट की हल्प से सबसे आसान तरीके से शिवरात्री पर चेत्र बनाना सिखाएंगे यहाँ पर आप 4 पॉइंट लगाईएगे 2 पॉइंट नीचे 4 पॉइंट आप इधर लगा देंगे गाईज अगर आपने अभी तक मार्कर पेपर में से नहीं उठाया तो जल्दी से उठा दीजिएगा और हमारे साथ ही बनाना शुरू कर दीजिए इस पहले वाले पॉइंट से आप बीच वाले पॉइंट को मिलाएंगे यहाँ से एक लाइन ड्रो करिएगा एक लाइन आप इधर बढ़ा दीजिए सेम हम इस साइडवे से रिपीट कर देंगे इस से आसान आपने अभी तक कहीं भी नहीं देखा होगा तो आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाकर बगवान शिव जी की जय जरूर लिखिएगा इधर से लाइन बढ़ा देंगे अब हमें इस पॉइंट को उपर के साइड में मिलाना होगा इधर से भी पॉइंट को मिला दीजिएगा पॉइंट को मिलाने के बाद दीखेगा दोस्तों हमें इसी पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है एक स्ट्रेट लाइन आप इधर भी ऐसे आसानी से ड्रॉ कर देंगे उपर के साइड से यहाँ पर ऐसे मिला दीजिए इधर 4 line draw करेंग, 1, 2, 3, 4 इसको यहां से चोटे चोटे आर्क बनाते हुए, मिला दीजिए यहां से इधर ले जाएंगे, यह हो जाएगा, इसको इसे डबल कर दीजिएगा डबल हो जाने के बाद दोस्तों ध्यान से दिखेगा उपर के साइड में चोटा सा सर्किल बनाईए, फिर हमें flower बना देना होगा एक इधर भी ऐसे, सेम आप repeat कर देंगे, बहुत ही खुबसूरत लगेगा नीचे हमें दिया बना देना होगा, इधर से बढ़ाईए, यह अंदर के साइड में 3 number आप नीचे के साइड से भी, सेम हम इधर भी ऐसे repeat करेंगे, उपर के तरफ इस दिया को जला दीजिएगा, इधर भी आप दिया को जला देंगे दोस्तों, जलाने के बाद नीचे दिखेगा, इस line को हमें बढ़ाना है आगे, इधर से भी point को आगे के साइड में बढ़ा द दीजिए, थोड़ा सा यह हमारे नीचे हो गया, तो आप इसको state, scale के help से state करेंगे, तो बन जाएगा, इस side दोस्तों हमें करना है, straight line ड्रॉ करना है, और इसको double भी करना होगा, दिखेगा, तृशूल बनाना है, बाहर के side में line, एक V लेटर, पतला सा, यहां से S लेटर लि देखिए, फिर इसको भी double कर दीजिएगा, एक line इदर, एक यहां पर, डमरू बना दीजिए, भगवाई शिव जी का, यहां से से जाएगा, line ड्रॉ करके, इधर आप ऐसे, छोटे-छोटी line ड्रॉ कर दीजिएगा, इधर भी आप नियां बना दीजिएगा, बहुती लगवाई झाल झाल